गुड मॉर्निंग प्यारे स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Letsdiscuss में। प्यारे स्टूडेंट, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं क्लास टेंथ का विषय हमारा सामाजिक विज्ञान होगा, जो कि वर्कशीट नंबर 61 है और ये सेवेंथ ऑफ जनवरी 2022 के लिए है। तो आज हम पढ़ेंगे राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं। इससे पहले भी हमने राष्ट्र पढ़ा था, ठीक है, जिसमें स्वर्णिम चतुर्भुज योजना, राष्ट्रीय राजमार्ग, ठीक है, कितने के राजमार्ग हैं हमारे, ठीक है, तो इस सब के बारे में पढ़ा था। आज इसके विस्तृत जानकारी को हम अध्ययन करेंगे। तो चलिए मैं स्टार्ट करते हैं। स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग यानी दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, मुंबई व दिल्ली को जोड़ने वाले छः लेन महाराजमार्ग है। अर्थात आप हंड्रेड परसेंटेज श्योर हो जाइए डियर स्टूडेंट, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज आना है। स्वर्णिम चतुर्भुज योजना महाराजमार्ग, ठीक है, ये किन किन राज्यों को जोड़ती है, ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे आपसे, ठीक है। तो दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, पहला दिल्ली हो गया, दूसरा कोलकाता, चेन्नई, चौथा मुंबई, फोर्थ हो गया दिल्ली का जोड़ने वाला छः लेन वाला राजमार्ग है। और उत्तर में दक्षिण गलियारा जो श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है। तो आप याद रखिएगा स्वर्णिम चतुर्भुज योजना और दक्षिण गलियारा, ठीक है। उत्तर दक्षिण गलियारा जो कि श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है और पूरब में पश्चिम गलियारा जो कि सिलचर तथा पोरबंदर को जोड़ता है, राइट। इस महाराजमार्ग का प्रमुख उद्देश्य भारत के महानगरों को आपस में जोड़ना होता है। यह राजमार्ग परियोजना राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एन एच ए आई के अधिकार क्षेत्र में है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं राष्ट्रीय राजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग यानी राष्ट्रीय राजमार्ग देश के दूसरे दूरस्थ भागों को जोड़ता है और ये प्राथमिक सड़क तंत्र है, ठीक है। इनका रख रखाव केंद्रीय लोक निर्माण विभाग यानी सी पी डब्ल्यू डी के अधिकार क्षेत्र में आता है। अब आपको ये देखना है जो राष्ट्रीय रा, राज्य राजमार्ग और जिला मार्ग, अन्य सड़कें और सीमांत सड़कें। तो राज्य राजमार्ग क्या होता है? राज रा, राज्यों की राजधानियां को जिला मुख्यालय से जोड़ने वाली सड़कें राज्य राजमार्ग कहलाती है। अर्थात जो है ना, राज्यों में राज्य राजमार्ग उस राज्य में हर एक जिला को जोड़ने वाली सड़कों को राज्य राजमार्ग कहते हैं, ठीक है। राज्यों व केंद्रशासित प्रदेशों में इनकी व्यवस्था तथा निर्माण की जिम्मेदारी सार्वजनिक निर्माण विभाग पी डब्ल्यू डी होता है, ठीक है। जिला मार्ग क्या होता है? ये सड़कें जिले के विभिन्न प्रशासनिक केंद्रों को जिला मुख्यालय से जोड़ता है और इन सड़कों की व्यवस्था का उत्तरदायित्व जिला परिषद का है, ठीक है।
अन्य सड़कें, ये सड़कें ग्रामीण क्षेत्र तथा गांवों को शहर से जोड़ता है और प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क परियोजना के तहत इन सड़कों के विकास को विशेष प्रोत्साहन मिला है। इस योजना के तहत प्रत्येक गांव का प्रमुख शहर से पक्की सड़कों द्वारा जोड़ना प्रस्ताव है। और इसका सीमांत सड़कें आप देखिए, सीमांत सड़कें अर्थात भारत सरकार प्राधिकरण के अधीन सीमा सड़क प्राधिकरण देश की सीमांत सड़कों की देखरेख करता है और यह संगठन 1960 में बनाया गया, जिसका उद्देश्य उत्तर तथा दक्षिण उत्तर पूर्वी क्षेत्र में सामरिक पूर्वी क्षेत्र में सामरिक महत्व की सड़कों का निर्माण करना है। इन सड़कों के विकास से दुर्गम क्षेत्र में आवाजाही सरल हो सकती है, यानी वैसे सुदूर इलाके में और जहाँ पे जाना कठिन है वहाँ आवाजाही पॉसिबल हो सकता है। इसी कंटेक्स्ट में डियर स्टूडेंट ये दो क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, बहुत ही आसान है, चलिए इसको देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, सीमांत सड़कों का महत्व लिखिए। सीमांत सड़कें देश के सीमावर्ती इलाकों को जोड़ने के आंतरिक भागों में जोड़ती है। सीमांत सड़कें देश की सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण होती है और सीमांत सड़कों से सेना सेना को रसद सामग्री पहुंचाई जाती है, ठीक है, सीमांत सड़कों से। और सीमांत सड़कें सीमावर्ती इलाकों के विकास के लिए अति महत्वपूर्ण होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, Like share और सब्सक्राइब जरूर कर दे डियर स्टूडेंट, आपका सपोर्ट रहेगा तो हम आगे वीडियो बनाएंगे, अन्यथा बंद कर देंगे, ठीक है। राष्ट्रीय राजमार्ग क्यों महत्वपूर्ण है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग देश के सभी नगरों को आपस में जोड़ती है और राष्ट्रीय राजमार्ग देश के व्यापार के लिए महत्वपूर्ण होते हैं और राष्ट्रीय राजमार्ग देश के आंतरिक भागों को बंदरगाहों से जोड़ती है और अंतर्राष्ट्रीय व्यापारों को बढ़ावा देती है। राष्ट्रीय राजमार्ग देश के औद्योगिक विकास की धुरी होती है, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.